बेलगाम में टीपू सुल्तान संघर्ष समिति बेलगाम और टीपू सुल्तान अभिमानीगढ़ महावेदिके बेलगाम और टीपू सेना की जानिब से news 18 के एंकर AMISH DEVGAN के खिलाफ मेमोरेंडम पेश किया गया। डिप्टी कमिश्नर को अर्ज़दाश्त पेश करते हुए सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग की गई है और कुछ इलाकों से हिंदुस्तान भर से इस तरह की अर्ज़दाश्त पेश की गई है और कई जगहों से लोगों ने एफ आई आर दर्ज किया है। इसलिए कि ख्वाजा हिंद के चाहने वाले किसी एक मज़हब से नहीं बल्कि हिंदुस्तान के हर मज़हब के लोग उस दरबार से अकीदत रखते हैं। इस दौरान एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें AMISH DEVGAN अपने कहे गए बयान पर अफसोस का इजहार करते हुए उन्होंने खुद माफ़ी मांगी है। तो सवाल ये पैदा होता है कि पहले बग़ैर सोचे समझे किसी बात का कहना और उसके बाद उस पर माफ़ी मांगना कहाँ तक सही है। तो इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मोइन दफेदार मौजूद हैं, आइए हम उनसे इस सिलसिले में बात करते हैं।
जो बात अ, सोच समझ कर कही जाती है उसे गुनाह कहते हैं और जो भूल चूक कर बोली बात जाती है उसके ऊपर माफ़ी होती है। जहाँ तक का आप वीडियो अगर देखेंगे तो उसमें जो है ये जानबूझकर बोला गया है, भूल चूक, और भूल चूक कर बोला तो आधे घंटे की डिबेट जो है भूल चूक कर नहीं होती है, एक दो से सेकंड में जो है एक बात निकल जाती है। लेकिन जानबूझकर प्री प्लान के साथ news 18 वाले अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए जो है इन महापुरुषों का इस्तेमाल कर रहे हैं। और जो हमारे हिंदुस्तान भर, दुनिया भर में एक हिंदुस्तान का जो जितने यहाँ पे तहजीबें, जितनी ज़बानें, जितनी जाति हैं, सब लोग तारीफ़ करते हैं कि इतनी जाति, इतनी ज़बानें मिलकर ये रहते कैसे हैं। तो पूरे हिंदुस्तान, दुनिया भर में हमारी एक छवि है, हमारी एक पहचान है हिंदुस्तान की, भारत की। ये हमारे ता-, गंगा जन जमनी तहजीब के गहवारे को तोड़ना चाहते हैं। AMISH DEVGAN जैसे दलालों को गवर्नमेंट को चाहिए कि इनकी इंक्वायरी करें कि इनका हाथ जो है किन तंजीमों से जो भारत को तोड़ना चाहते हैं, क्या उन तंजीमों के साथ इनका लिंक है कि यही लग रहा है कि भारत को ये तोड़ना चाहते हैं, क्योंकि कोरोना महामारी चल रही है, हमारे जवान जो है सरहद पर जो टेंशन चल रहा है, उसके बावजूद भी ये बिला जानबूझकर प्री प्लानिंग के साथ जो है यहाँ पे हिंदू मुस्लिम की क्लैशेस करवाने की कोशिश में है।
ठीक है, ये सारी चीज़ें अपनी जगह हैं, लेकिन उनके बयान पर उन्होंने खुद माफ़ी का इजहार किया, आप इसको लेकर क्या कहना चाहते
वही एक क्या होता है सर कि ये एक, अ, ट्रेंड है। आ, ये वीडियो तो उन्होंने बोले कि वायरल हो गया, एफ आई आर चल रही है, फुल, अ, टीआरपी तो इनको मिल गई। अब जो है सिर्फ एक अल्फाज बोलने हैं, वो अल्फाज के ऊपर गौर कीजिए आप। वो, वो कह रहे हैं माफ़ी नहीं मांग रहे, वो लोगों को बस साबित कर बोल रहे हैं कि हमने भूल चूक के जो है बात बोली है, आप भी जो है इसको भूल जाएं, टेंशन ना लें। वो माफ़ी का जो है उसमें कुछ अब, आ, और एक बार गौर से सुनेंगे तो इसमें कोई माफ़ी की बात वो कर ही नहीं रहे। एटीट्यूड के साथ जो है वो इतना ही बोल रहे हैं कि मैंने इसे ही बोल दिया, आप भी माफ़ी मांग, माफ़ कर दीजिए बोल के।
हैं, आप क्या कहना चाहते हैं इस मा-, मामले पर कि, अ, उस एंकर ने जो है माफ़ी मांग ली है, अपने कहे गए बयान पर उसने अफसोस का इजहार किया है, आपकी क्या राय?
भारत का एक संविधान है जिसमें जो है गुनाह करने के बाद माफ़ी नहीं है। अगर गुनाह करता है तो उसे सज़ा होती है। सिर्फ माफ़ी मांगने से नहीं चलेगा, इस शख्स को कड़ी से कड़ी सज़ा हो ताकि दूसरा आदमी कोई शख्स इस तरह की गुस्ताखी और गलती ना करे।
तो जैसा कि अभी आपने सुना, यहाँ दो अलग अलग राय हमने ली है, उसमें यही कहा जा रहा है कि माफ़ी मांगना अपनी जगह अलग है, लेकिन जो एंकर ने जुमले कहे थे वो काफ़ी शिद्दत के साथ कहे गए थे, वो कोई अनजाने में या ज़बान से भूल चूक से निकले हुए जुमले नहीं थे। तो अब देखना यह है कि इसके अलावा पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ से एफ I R दर्ज की गई है और जहाँ जहाँ से इस एंकर को सज़ा देने की मांग की की जा रही है और की गई है, तो इस पर हुकूमत का क्या रद्द अमल होता है? क्या इस चैनल पर बैन का आ, क्या इस चैनल को बैन करने के लिए हुकूमत इकदाम उठाती है और क्या इस एंकर पर सख्त कार्रवाई होती है? belgaum express की खास रिपोर्ट।